Hello guys, welcome to history of future education defence studies YouTube channel. आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Indian Coast Guard में निकली हुई वैकेंसीज़ के बारे में। दो अलग अलग नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। सबसे पहले यहाँ पे पहले नोटिफिकेशन की अगर बात करें तो ये वैकेंसी निकली है headquarters coast guard region north east synthesis business park new town Kolkata. और इसमें जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म के पहुंचने की 29 अगस्त 2023। इसमें आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो इनवाइट किए गए हैं डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज़ के लिए। पहली जो पोस्ट है वो है आपकी स्टोर कीपर ग्रेड टू के लिए, ग्रुप सी पोस्ट है। एक वैकेंसी रहेगी, ट्वेल्थ पास होने चाहिए, साथ ही साथ एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए हैंडलिंग स्टोर्स का। एज लिमिट 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी जो रिजर्वेशन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग इसमें रिलैक्सेशन दी जाएगी वो एप्लीकेबल रहेगी। दूसरी पोस्ट है इंजन ड्राइवर की। इसमें टेंथ पास होने चाहिए, certificate of competency as engine driver होना चाहिए और अगर दो साल का service as Sarang on a vessel है ओवर 400 बोट हॉर्स पावर पे तो आपको प्रेफरेंस बाकियों के मुकाबले पहले दी जाएगी, लेकिन ये इसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है। एज लिमिट 30 साल आपकी एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है। नेक्स्ट पोस्ट है यहाँ पे C M T D O G की और इसमें दो वैकेंसीज़ हैं। टेंथ पास होने चाहिए, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी और लाइट मोटर व्हीकल का, दो साल का एक्सपीरियंस ड्राइविंग का होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए मोटर मैकेनिज़्म का। सत्ताईस साल तक इसमें एज लिमिट रखी गई है। नेक्स्ट है फॉक लिफ्ट ऑपरेटर की एक वैकेंसी। इसमें आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए रिस्पेक्टिव ट्रेड में और साथ ही साथ जो है यहाँ बताया गया है कि आपका एक्सपीरियंस जो है एक साल का कम हो, एक साल का होना चाहिए इस ट्रेड में, या फिर अगर आपकी ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इस ट्रेड में और साथ ही साथ आपके पास heavy duty vehicles driving licence होना चाहिए। एज लिमिट सत्ताईस साल है इसमें। नेक्स्ट पोस्ट है शीट मेटल वर्कर स्किल्ड, एक वैकेंसी, टेंथ पास होने चाहिए, आपने सक्सेसफुली कंप्लीट की हो अप्रेंटिसशिप इसमें, या फिर आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हुई होनी चाहिए किसी आईटीआई से इस पर्पज़ के लिए और एक साल का ट्रेड एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फिर चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और इसके साथ ही साथ जो है आपका क्वालिफाई होना चाहिए ट्रेड एंट्रेंस एग्जामिनेशन। सत्ताईस साल एज लिमिट है। नेक्स्ट पोस्ट है कारपेंटर स्किल्ड की, एक वैकेंसी, टेंथ पास होने चाहिए और इसमें आपने अप्रेंटिसशिप किया होना चाहिए या फिर आपने आईटीआई से किया होना चाहिए, साथ ही साथ एक साल का ट्रेड एक्सपीरियंस या फिर चार साल का एक्सपीरियंस और ट्रेड एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना होगा, इस कर मतलब होना चाहिए आपका। और 27 साल आपकी एज लिमिट इसमें रखी गई है। नेक्स्ट है पोस्ट अनस्किल्ड लेबरर की एक वैकेंसी, मैट्रिक किया होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, सत्ताईस साल एज लिमिट है। नेक्स्ट पोस्ट है मोटर ट्रांसपोर्ट फिटर की, इसमें एक वैकेंसी यूआर, एक वैकेंसी एससी के लिए, मैट्रिक पास होने चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑटोमोबाइल वर्कशॉप में और एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है सत्ताईस साल की। और अगर आपका आईटीआई डिप्लोमा भी होगा तो आपको बाकी कैंडिडेट्स के मुकाबले ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। अप्लाई कैसे करना है, अब आपको ये एप्लीकेशन जो है फॉर्म आपका या तो हिंदी या फिर इंग्लिश में आप इसको भर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको जो डॉक्यूमेंट सेंड करने होंगे उसमें आपका valid photo ID proof, matric certificate, twelfth, latest category certificate, जो आपकी लेटेस्ट कैटेगरी है उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, एनओसी, दो latest passport size colour photograph और आपको एक ब्लैंक इन्वेलप जो है जिसके ऊपर पचास रुपये की पोस्टल स्टैंप लगी होनी चाहिए, वो आपका उस पर एड्रेस भी लिखा होना चाहिए, ये भी आपको अटैच करना है अपने एप्लीकेशन के साथ। और साथ ही साथ जो आपकी डेट ऑफ इशू है ऑल द अबव डॉक्यूमेंट्स, वो आपकी ऑन और बिफोर उनतीस अगस्त 2023 के होनी चाहिए। और जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको भेजना है इस एड्रेस पे, जो एड्रेस है आपका जो स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, और ऑर्डिनरी पोस्ट के द्वारा ही इसको आपको भेजना होगा। इन वैकेंसीज़ के लिए आपका रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा और ये आपका written examination pen paper based होगा, एक घंटे ड्यूरेशन का ये पेपर होगा, दो लैंग्वेज में होगा यानी कि हिंदी और इंग्लिश, जिसमें आपके 80 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा और कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपकी इसमें नहीं होगी, यानी कि आप सारे क्वेश्चन जो हैं इसमें अटैम्प्ट कर सकते हैं। और जिस इन्वेलप में अपना एप्लीकेशन भेज रहे हैं उस इन्वेलप के ऊपर आपको बड़े अक्षरों में लिखना है application for the post of जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और ऑल्सो जिस कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं वो भी आपको यहाँ पे मेंशन करनी होगी। तो ये था पहला नोटिफिकेशन। अब बात करेंगे दूसरे नोटिफिकेशन की। तो दूसरा जो नोटिफिकेशन है Indian Coast Guard का, डायरेक्टरेट ऑफ रिक्रूटमेंट के द्वारा जारी किया गया है, सिविल पर्सनल 2023 की रिक्रूटमेंट है। लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को भरने की 14 अगस्त 2023। पहली जो पोस्ट है इसमें वो है आपकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस है ये। इसमें एक वैकेंसी है पहली ये सिविलियन मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर के लिए, मैट्रिक पास होने चाहिए, अठारह से सत्ताईस एज और वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी और लाइट जो लाइट मोटर व्हीकल है उसके लिए दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और नॉलेज होना चाहिए मोटर मैकेनिज़्म का। मोटर ट्रांसपोर्ट फिटर मैकेनिकल के लिए यहाँ पे वैकेंसीज़ हैं दो, मैट्रिक पास और दो साल का एक्सपीरियंस ऑटोमोबाइल वर्कशॉप का होना चाहिए, अठारह से सत्ताईस एज।
Multitasking staff motor transport cleaner दो वैकेंसीज मैट्रिक पास और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए मैकेनिकल वर्कशॉप का। देन यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ माली की एक वैकेंसी है मैट्रिक पास और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। देन पियोन की वैकेंसी है मैट्रिक पास, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। स्वीपर मैट्रिक पास और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लास्ट डेट जैसे कि मैंने बताया चौदह अगस्त 2023 रहेगी। ड्यूटीज़ आप इस नोटिफिकेशन में देख पा रहे होंगे कि किस पोस्ट की क्या ड्यूटीज़ रहेंगी और अप्लाई कैसे करना है तो आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म या तो हिंदी या फिर इंग्लिश में भर के भेजना है। साथ ही साथ ये डॉक्यूमेंट्स जो बताए गए हैं इनकी ज़ीरोक्स कॉपीज़ आपको साथ में अटैच करके भेजनी होंगी और एक सेपरेट ब्लैंक इन्वेलप भेजना होगा जिस पे पचास रुपये की स्टैंप लगी हो और उस पर आपका जो है एड्रेस लिखा होना चाहिए। और जो आपको एप्लीकेशन भेजना है वो इस एड्रेस पे भेजना है जो आप देख सकते हैं। और इस एड्रेस पे आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ वो सारी चीज़ें वहाँ पे भेजनी होंगी। देन बात करेंगे कि सारे जो प्रोसेस है वो कैसे कंडक्ट होगी। तो इसमें भी आपका एक रिटन एग्जामिनेशन होगा पेन पेपर बेस्ड दोनों लैंग्वेज में। एटी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और कोई भी नेगेटिव मार्किंग इसमें आपकी डिडक्ट नहीं की जाएगी। जो रिटन एग्जामिनेशन होगा उसमें maths, English, general awareness, mental ability और रीजनिंग के 20-20 क्वेश्चन 20 नंबर के पूछे जाएंगे, घंटे का पेपर होगा। Passing marks U R O B C W S के लिए रहेंगे 40, एस सी एस टी के लिए रहेंगे 36 मार्क की यहाँ पासिंग मार्क्स रहेंगे। सिलेबस आप देख सकते हैं या फिर इनकी वेबसाइट जो है विज़िट करिए, उस वेबसाइट पे जाके आपको ये पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं थॉरली कि किसके लिए क्या सिलेबस यहाँ पे रखा गया है। और एप्लीकेशन के ऊपर आपको बड़े अक्षरों में लिखना होगा application for the post of civilian MTD, जो ये मोटे अक्षरों में यहाँ लिखा हुआ है ये सारी चीज़ आपको उसमें लिखनी होगी। और कैंडिडेट जो हैं सिर्फ और सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई करें और एक एप्लीकेशन फॉर्म एक पोस्ट के लिए यहाँ पे अलाउड है, यानी कि एक के द्वारा आप दो में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और बाकी ज़्यादा जानकारी आपको इनकी वेबसाइट से मिल जाएगी। वेबसाइट है इनकी Indian Coast Guard dot G O V dot in. So ये था गाइज़ आज की इस वीडियो में। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। So thank you guys for watching this video. मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट videos में।